बच्चों, ये जेईई मेन 2023 का क्वेश्चन है ट्वेंटी फिफ्थ जैन शिफ्ट टू का। A point charge of ten, a point charge of ten, एक minute, a point charge of ten microcoulomb is placed at the origin. At what location on the x-axis should a point charge of 40 microcoulomb be placed so that net electric field is 0 at x is equal to 2 meter, uh, 2 centimeter on the x-axis? ठीक है, क्वेश्चन क्या बोला गया ना, इसको डायग्राम से समझिए। यहाँ पर बोला गया कि ये मान लीजिए वाई एक्सिस हो गया और ये जस्ट आप सपोज करें कि एक्स एक्सिस हो गया, ओके, और ये origin हो गया। तो आपसे बोला जा रहा है कि origin पे एक 10 माइक्रोकुलम, मतलब यहाँ पर एक 10 माइक्रोकुलम का चार्ज रख दिया, ठीक है। तो बोल रहा है कि दूसरा चार्ज बताइए हम कहाँ रखें, ठीक है, दूसरा चार्ज बताइए कि हम origin से कितने डिस्टेंस पे रखें, ठीक है, origin से हम कितने डिस्टेंस पे रखें जिससे कि हमें यहाँ पर x is equal to two metre पे, origin से x is equal to two metre पर हमें यहाँ पर मैं लिख देता हूँ x is equal to two metre, ठीक है, मतलब 2 मीटर पे यहाँ पर फील्ड ज़ीरो मिल जाए। तो ये पॉइंट पी मान लीजिए होगा, यहाँ पर नेट फील्ड ज़ीरो बोल रहा है, ओके। तो नेट फील्ड ज़ीरो कैसे होगा, एक बार इसको दिखा देता हूँ मैं, समझा देता हूँ। क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज है, देखिए अगर ये पॉजिटिव चार्ज है टेन, टेन माइक्रोकुलम, तो ये अपना फील्ड कहाँ देगा, अवे फ्रॉम चार्ज, मतलब इधर देगा, ठीक है। ये 40 माइक्रोकुलम भी पॉजिटिव है तो ये भी अपना फील्ड कहाँ देगा, इधर देगा। तो दोनों फील्ड तो एक दूसरे को अपोज कर रहा है, तो अगर दोनों फील्ड एक दूसरे को अपोज कर रहा है तो पॉसिबिलिटी क्या है, पॉसिबिलिटी यही है ना कि नेट, नेट ज़ीरो हो सकता है। पॉसिबिलिटी तो यही बोलता है कि भाई नेट ज़ीरो हो सकता है अगर दोनों एक दूसरे को अपोज कर रहा है तो, ठीक। तो इनके बीच का डिस्टेंस ना यहाँ से लेके यहाँ तक मान लीजिए एक्स है, और जो इनके बीच का डिस्टेंस है यही तो इसका पोजीशन भी है, है ना, यही तो इसका पोजीशन भी है कि वो origin, एक चार्ज origin पे है तो इनके बीच का जो डिस्टेंस होगा ना वही इसका, इसका पोजीशन हो जाएगा किसका, 40 माइक्रोकुलम का। तो आप क्या बोलेंगे कि अगर यहाँ से 10 माइक्रोकुलम से 2 मीटर के डिस्टेंस, अ, 2 मीटर के डिस्टेंस पे, 2 मीटर है या सेंटीमीटर, एक बार जरा देख लें, 2 सेंटीमीटर है बच्चों, तो 2 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे ना, एक मिनट, 2 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे अगर ज़ीरो है, ठीक है, तो फिर इधर में भी कितना होना चाहिए, इधर में एक्स माइनस टू सेंटीमीटर होना चाहिए, कितने डिस्टेंस पे ये चार्ज होगा, है ना। तो अब हम लोग जब एक क्लियर अभी दिखाया मैंने आपको कि दोनों की वजह से फील्ड एक दूसरे को अपोज करेगा और नेट ज़ीरो हो जाएगा, तो हमें वहाँ पर क्या करना चाहिए, ज़ीरो करना चाहिए। तो हम लोग लिखेंगे कि field due to 10 microcoulomb must be equal to field due to 40 micro, 40 microcoulomb, है ना। एक दूसरे को फील्ड अपोज करेगा तभी तो जीरो होगा ना, क्योंकि नेट, नेट जीरो बोला गया है फील्ड यहाँ पर, तो नेट जीरो तभी हो सकता है जब एक दूसरे को अपोज करे। तो आप क्या लिखेंगे अपोज करने पे, कि के इंटू फॉर्मूला इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या होता है मालूम है ना सबको, K Q by R square होता है। ओके, तो आप लिखेंगे के इंटू टेन माइक्रोकुलम डिवाइडेड बाई जो भी डिस्टेंस है, तो डिस्टेंस कितना है, टू है। आप ध्यान रखिए इसको मैं, आ, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट नहीं कर रहा हूँ। क्यों नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा वैसे भी ये, ठीक है। और हमें सारे ऑप्शंस देखो तो किसमें चाहिए, सेंटीमीटर में ही चाहिए, तो इसलिए इसको कन्वर्ट करने की ज़रूरत आपको है ही नहीं यहाँ पर। यहाँ पर रखिए फोर्टी माइक्रोकुलम, है ना। अब ये बोलेंगे सर ये तो कुलम आपने, अ, एसआई यूनिट लिया और डिस्टेंस सीजीएस में लिया, तो कुलम कैंसिल हो जाएगा ना यहाँ पर। वही तो मैं आपको बोल रहा था अभी कि यहाँ पर कुलम कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये कैंसिल कर देंगे हम लोग, और फोर्टी से डिस-, डि-, कितने डिस्टेंस पे जीरो हुआ है, एक्स माइनस टू ना, तो आप इसलिए एक्स माइनस टू रखेंगे यहाँ पर। तो ये और के भी कैंसिल हो गया, है ना, माइक्रोकुलम भी कैंसिल हो गया। तो इधर से अब क्या आएगा हम लोगों के पास, देखिए टेन डिवाइडेड बाई टू का स्क्वायर, और इधर में आ जाएगा forty divided by X minus two का होल स्क्वायर, एक ज़ीरो भी कैंसिल हो गया, तो क्या आएगा one upon two square is equal to, अब ये जो फोर है ना इसको टू स्क्वायर कर दो, two square upon X minus two whole square, ठीक है। और फिर बोथ साइड में ना, फिर यहाँ से बोथ साइड में रूट ले लो, तो बोथ साइड में रूट लेते ही क्या हो जाएगा कि वन बाई टू और ये two upon X minus two, both side में रूट लेने पे ऐसा आएगा। फिर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कीजिए तो x minus two is equal to two into two that is four. तो यहाँ से क्या आएगा कि x minus two is equal to four, then x is equal to six metre, then x is equal to six metre. तो ये जो पोजीशन आएगा ना, ये कितना आएगा यहाँ पर, यहाँ पर हो जाएगा ये पोजीशन सिक्स मीटर, ठीक है। अब किसी के माइंड में क्वेश्चन ये आएगा कि सर आपने पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे ही क्यों लिया, आपने इधर क्यों नहीं लिया, आप इधर भी तो ले सकते थे, बिल्कुल ले सकते थे। अगर इधर में पॉजिटिव आया है ना, पॉजिटिव, अ, सिक्स मतलब पॉजिटिव में सिक्स सेंटीमीटर, तो इधर लेते ना तो क्या आता, उसी चीज़ को आपको माइनस में बोलना पड़ता। क्यों माइनस में बोलना पड़ता, क्योंकि यहाँ पर ये नेगेटिव x-axis है, ये वाला जो है ना नेगेटिव x-axis है, ठीक है, और ये एक चार्ज origin पे है, तो इसलिए इधर से अगर सिक्स आएगा ना तो इधर भी माइनस सिक्स ही आएगा, ठीक है। नेगेटिव होने की वजह से माइनस लगाना पड़ेगा आपको, क्लियर। बट माइनस सिक्स का ऑप्शन है ही नहीं यहाँ पर, है ना। माइनस सिक्स का कहीं पर कोई ऑप्शन है, देखो नहीं है ना। तो जब माइनस सिक्स का कोई ऑप्शन, एक सेकेंड बच्चों, जब कोई माइनस सिक्स का ऑप्शन है ही नहीं यहाँ पर, तो आप कैसे बोलेंगे आंसर, ओके। तो इसलिए प्लस सिक्स का आंसर है, तो आप प्लस सिक्स वाला देखिए यहाँ पर, ओके। तो ये है option number one is a correct.